तो आज हम सीखेंगे टांजिस्टर की पिन फाइंड करना कि कौन सा टांजिस्टर का अमीटर पिन है और कौन सा टांजिस्टर का कलेक्टर पिन है तो मल्टी मिल्टी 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 मिल यह तो हम चालेक्तिर पीन और अमीक्तिर वाला पीन ती हैं थैज यह तो किस टारी का हमारे थैजिस्टर घ। लो आज हम जानेगों की कैसे पता करते हैं की हमका या पीन फे अनलब्ड्र आंपील या प्वारी hon, स्केनिन सांवन कुछले तो इनका नंबरिंग कुछ अलग अलग तरीके से है तो इसमें एक BC547 टांजिस्टर है और जैसे कि आप देख पार होगे एक यह तो जिसका नंबरिंग है 3053 तो तीस त्रेपन टांजिस्टर है एक that means the Transistor risk कि अगर अच्छी लगे बिट्रो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और अपने दुस्तों को भी शेयर कीजिए तो छंव इसको मल्टी मिटर से पहले करते हैं कि यह अमारा transition PNP है या NPN टांजिस्टर है कि वीमारे तो यह हमारी है आपके सामने एक डेटन म national इसको select करेंगे इस पर हम switch को on करेंगे और यह जो आप देखर हो ECBE तो यह हमारा NPN और यह PNP transistor है तो हम इसमें connect करेंगे इन परों से transistor को और उसे पता करेंगे कि हमारा transistor किस तरह किस प्रकार का है PNP है या NPN खुच छलिए मैं पहले कि तो चलिए मैं पहले सिरुकर है तो छलिए मैं पहले इसको यह सलोट देख रहे हैं अप तो इन में उसमें transistor को connect करूँ हो और देखते हैं कि हमारा transistor कि तरह ऐ cann好吃 तरह किस प्रकार का करते हैं तो मैंने इसको इसको connect कर दिया है और जैसे कि आप देख पार हुँ कि इसमें वैलो हमारी टांजिस्ट की बता रहा है यह 191 तो अब इससे हम पता करेंगी कि कौन सा हमारा टांजिस्टर का देखें कौन सा मीटर है कौन सा बेस है कौन सा कलेक्टर है तो आप इसलिए तो यह हमारा NPN टांजिस्टर है तो NPN प्रिकार का टांजिस्टर है तो चलिए अब हम दूसरा टांजिस्टर चेक करते हैं और देखेंगे कि यह तो हमारा NPN टांजिस्टर हो गया अब हम इसको दूसरा टांजिस्टर चेक करेंगे तो चलिए इसको लेते हैं तो इसका नम स्काइट दीनिस इसको इंपूट कर दिया है तो जैसे कि आप देख पारों की यह साईर डिए ओर टकेंट पर करदी टो देख पारेओ आप यह साईट का जो पें है ये से दिगी से से जो राइट साइड का है हमारे हमेटर जो बीच साइड का în tap ये बेस और जो लेप्ट साइड का थे हमारा collector paint तो ये 20247 और ये NPNak ciert तो ये भी हमारा anppne transistor हमें जGER करते हैं तो अब next we check करेंगे तो मैं इसको कनेट कर देता हूं मल्टि मिटर में तो जैसे कि आप देख पार हो कि मैं इसको खनेक कर दिया है और ये भी इसकी वेलू बता रहा है है कुछ 20 वींशी पांसो एड़ तो यह भी हमारा NPN टांजिस्टर है इसके बाद अगला टांजिस्टर ओस चेख करेंगी तो जिसका नंबरिंग है 9906 टांजिस्टर है तो यह दिखते हैं पता करते हैं कि कैसा है कि पी अंपर टांजिस्टर है और इसका कौन सा वेस से कौन सा कलेक्टर है कौन सा मीटर है घ्ट情 करें तोल्य तो मैं इसको फिरर भी इसको इसको भी मैं क हाम साँ सोव और पूट दींट दीया और को यह कोुत भीर सो नहीं कर रहा है सो उससरे स्लौट्रके चलिए जैंको दूस्रे जो प्रोड़ करते है मैं 005 बता रहा है इसको थोड़ा से चेंज करके connect करते हैं और देखते हैं कि कौन सा है ये ये देखिए है तो मैंने इसको चेंज करके connect केा है transistor को तो इस तरीके से देखिए है इसका तो ये जो right साइड में ह Bruce Lee इए माराव जो लेव्ट साइड में ही हमारा क्लोक्टर ए और जो भीच वाला पैन है यह था क्लिसका पैन दिखाता हूं चलीए अब इस ट्रींटशित को चेक करते हैं यह ज़ो कि आप देख पार हो कि 2N30 और यह 53 इसका नम्म्रिंग है तो यह टांजिस्टर है इस तरीके से के तो इसको चेक करेंगी कि यह हमारा PNP है या NPN टांजिस्टर है तो मल्टीमेंटर के दुरू तो इसको मैं मुल्टिमेटर में connect कर लेता हूं तो चलिए जैसे कि आप देख पारो कि मैं इसको connect कर देता हूं इसमें मैंने इसको इसमें connect कर दिया है और जैसे कि आप देख पारो कि यह transistor है हमारा अगर आपनों को अगर इसकी value अगर दिख रही हो तो 165 इसका value यह सो कर रहा है तो यह transistor हमारा अगर इसकी जो pin आप देख पारे हो तो जो right side की pin है हमारी emitter की pin है और जो beach side है beach की जो pin है वो हमारी base की pin है और जो left side की pin है हमारी collective pin है तो आप इस तरीके से digital multimeter से आप आसानी से transistor की pin find out कर सकते हो तो यह transistor हमारा PNP है या NPN transistor है और transistor की कौन सी lag हमारी emitter pin है कौन सी हमारी lag collector pin है तो चलिए अगला transistor हम चेक करते हैं तो मैं इसको connect कर देता हूँ जैसे कि आप देख पार हो कि मैंने इसको PNP transistor की slot में मैंने इसको connect कर दिया है लेकिन यह कोई भी value शो नहीं अगली transistor को चेक करते हैं तो यह transistor है हमारा कुछ CT VC VC 557 और इसका pin find out करेंगे कि कौन सा हमारा यह base है कौन सा collector है कौन सा meter है तो इसको हम इसमें connect करेंगे तो यह मैंने इसको connect कर दिया है तो कोई भी value शो नहीं कर रहा है तो यह हमारा NPN transistor तो है नहीं तो चलिए हम इसको देखते हैं कि PNP transistor में connect करके इसको चेक करेंगे देखते हैं कि यह PNP transistor है तो जैसे कि आप देख पार हो कि मैंने इसको PNP transistor की slot में मैंने इसको connect कर दिया है और आपको अगर दिख रहा हो देखिए ऐसे देखिए कि यह इसका जो राइट साइड का है यह हमारा मीटर है और बीच का पिन है यह हमारा बीच का है और जो लेफ्ट साइड का यह जो हमारा collective pin है तो यह हमारा किस तरीके का transistor है PNP transistor है तो transistor और रखा हुआ है तो इसको भी चेक करेंगे इसका नब्रिंग है c337 नमबर है इस transistor का तो इस transistor को हम चेक करेंगे और आपको अगर देखाई दे रहा हूँ तो यह देखे इसका लेफ्ट right साइड का है हमारा ammeter का पिन है और जो बेस यह हमारा बेस का है और जो left साइड का है वह हमारा collective पिन है तो यह झाल झाल